जैहिं दोस्तों, कैसे आप सभी लोग उम्मेद करते हैं, स्वस्थ होंगे, मस्थ होंगे, और पढ़ाय वड़ाय कैसे चल रही है, वेटा हम लोग पढ़ रहे हैं, प्रस्णावली नंबर 7.3 तक पूरा एक एक कोशन कर चुके हैं, अगर आप लोग वीडियो नहीं देखें प्लेलिस्ट में जाके देख लीजे, और अपने दोस्तों को भी सेयर कर दीजे, जिससे ओलोग भी अच्छे से पर सेकेट, ठीक है बेटा, आज हम लोग देखेंगे, प्रस्णावली नंबर 7.4 और त्रिभुज का आई बेटा, लास्ट चैप्टर है, ठीक है, इसके बाद अगला बेटर प्रस्णावली आठ शुरू करेंगे हम, तो आप लोग उसे जितना उसके उत्मा सेयर करी है, हम चलते बेटा, कोश्चन पे, कोश्चन देखते है, पहला क्या कह रहा, 7.4 का कोश्चन नंबर 1, ठीक है, तो आजओ बेटा, कोश्चन पहले पे, क्या कह रहा बाबू, कह रहा है, कि दरसाइक समकोर्त त्रभुज में करें सबसे लंबी भुजा होती है, तो बेटा ही हमको दरसाना, ठीक है, देखना ध्यान से, यह एक क्या है, समकोर्त त्रभुज है, बेटा, इसका नाम करड़ हम कर दे, इसका नाम रख दे, A, इसका नाम रख दे, B, इसका नाम रख़ते C, बेटा, यह क्या होगा? 90 होगा, तो यही क्या होगा हमारा कर्ड होगा, यह क्या हो जाएगा, बेटा, माल लिया? आधार, ठीक है, यह क्या होगा, बेटा, लंब, ठीक है, तो एक शीज देखोगे, सम कोड तको BendMeer जिगर के छलो, क्या होगा? यह नब्द़ी अंस है और तब यह है और यह है, दोनों कोड क्या होंगे, बेटा? Nune doctrine होंगे, क्या होंगे बेटा? Nune doctrine होंगे, तो क्या लिखना, बेटा? कोड, कोड B is equal to 90 getting q बेटा? के किसम कोड है और और कोड A वै कोड C क्या है बेटा नियून कोड है ठीक है नियून कोड है अत्य है प्रिभुज A B C में कोड B सबसे क्या है बेटा क्या होगी बेटा सबसे बड़ा कोड है ठीक है बेटा कोड B सबसे बड़ा कोड है कोड B के सामने की भुजा क्या होगी बेटा सबसे बड़ी होगी क्यूं क्यूंकि बेटा बड़े कोड के सम्मुक भुजा बड़ा होता है या बड़े भुजा का सम्मुक कोड भी बड़ा हो होगा सबसे बड़ी भुजा होगी बात खतम बस आए बेटा क्यूं क्यूंकि लिख देना बड़े कोड का सम्मुख भुजा बड़ा होता है ठीक है बेटा उमेड कर रहे हैं आप लोग कोश्चन समझ में आ गया होगा तो पहला कोश्चन आप लोग नोट कर लो फिर चलते हैं बेटा देखेंगे दूसरा कोश्चन क्या कह रहा है उसको भी लगाते हैं ठीक है तो पहला इतना ही था ठीक है बाबू आजाओ दूसरे कोश्चन पर देखते हैं दूसरा कोश्चन क्या कह रहा है इसको हम मिटा रहे हैं कोश्चन नमबर एक को जादा कोश्च चित्र में तिर्भुज A, B, C की भुजा A, B और A, C को करम सर बिंदू P तथा Q तक बढ़ाया गया है बेटा एक तिर्भुज है A, B, C ठीक है A, B यहाँ पर लिख दे रहा है ठीक है बेटा A, B और A, C इसको आगे तक बढ़ाया गया, इसको आगे तक बढ़ाया गया इसका नाम दिया बेटा P, इसका नाम दे दिया है Q ठीक है और क्या कह रहा है बेटा कह रहा है कि साथ ही कोड P, B, C छोटा है बेटा कोड P, B, C यह कोड बेटा छोटा है दिया क्या है लिख लेना दिया है क्या दिया है बेटा कोड P B C Less than किसे दिया बेटा Q C B से कोड Q C B बेटा यह कोड इस कोड से छोटा है बोला है ठीक है कोई बात नहीं बाबू कहरा दर्साइए कि A C बड़ा है A B से ठीक है बेटा A C मतलब A C क्या है बेटा बड़ा है A C is greater than A B सिद्ध करना ठीक है बाबू सिद्ध करना क्या सिद्ध करना बेटा कि A C is greater than A B हो जाएगा बेटा आज आओ ठीक है अब देखो बाबू इस कोड को और इस कोड को दोनों को जोड लें तो क्या होगा 180 होगा क्यों क्योंकि बेटा एक क्या है सरल कोड है ठीक है कोड A B C प्लेस कोड P B C बराबर 180 लिखना कोड A B C प्लेस कोड P B C बराबर 180 क्यों बेटा सरल कोड है ठीक है आएस उन में अब बाबू दूसरा आ जाओ यहाँ पर देखो, कोड A, C, B और Q, C, B भी बराबर होंगे, 180 हैं, इसको मा लेना समीकर नमबर 1, कोड A, C, B, प्लेस कोड Q, C, B, यह भी होगा बेटा, 180, क्यों, यह भी है, सरल कोड, ठीक है बेटा, दोनो 180 के बराबर हैं, तो समीकर लिखना बेटा, समीकर एक हुए, दो से, क्या होंगे बेटा, यह दोनों आपस में बराबर होंगे, तो कोड A, B, C, प्लेस कोड P, B, C, बराबर होगा बेटा, कोड A, C, B, प्लेस कोड Q, C, B के, ठीक है लाबू, यहाँ पर हमको दिया है, कोड P, B, C, बढ़ा है Q, C, B से, चूकी, लिखना बेटा, कोड P, B, C, क्या बेटा छोटा है, is less than कोड बेटा is less than, कोड किसके बेटा, कोड क्यू सी बी, तो जब यह है बेटा, देखो यह है, इससे छोटा है, मतलब इसमें बेटा यह वाला बड़ा है इससे तो दोनों बराबर भी है, पूरा यह पूरा और यह पूरा बराबर भी है यह बड़ा है बेटा इससे तो क्या होगा यह छोटा होगा इससे, यह कौन सा बेटा इसमें A, C, B है, A, C, B सौरी, A, C, B तो क्या होगा बेटा, यह छोटा होगा इससे, लिकना आता है कोड A, B, C is greater than हो जाएगा कोड A, C, B के हो जाएगा बेटा, कोड A, B, C, यह है बेटा इसके सामने की भुजा यह वाली होगी पाता है, क्या होगा A, C is greater than इसके, बेटा, A, C इसकोड के A, C, इसके सामने के A, B, A, C is greater than A, B, क्यों बेटा, क्योंकि बड़े कोड के सम्मुक भुजा क्या होती है, बड़ा होती है, ठीक है लिखना बड़ा कोड के सामने की भुजा, ठीक है बात खत्म, और कुछ नहीं कहतना है, हो जाएगा बेटा यह भी सिंध हो गया तो चलो, इसको नोट करो पिर चलते हैं बेटा, कोश्चन नमबर तीन पे, देखते हैं, तीसरा कोश्चन क्या कह रहा है, उसको भी लगाते हैं, ठीक है आजाओ, देखते हैं बेटा, तीसरा कोश्चन क्या कह रहा है, उसको भी लगा लेते हैं हम लोग, आओ इसको मिटाए आ जाओ बेटा, question number 3 पर तीसरा question बावो क्या कह रहा है, सनलंग चित्र में code B is less than code A बेटा, ऐसी एक आकरती दिया है, कुछ ऐसे करके एक आकरती दिया है ठीक है बेटा, इसको ऐसे मिला दिया है और इसको ऐसे मिला दिया है, ठीक है बेटा और इसमें दिया बावो, A यहाँ पर, B यहाँ पर, यहाँ पर, O यहाँ पर, C, यहाँ पर, D, साइद ही दिया है, ठीक है और कहा है बेटा, क्या कहा है, कि सनलंग चित्र में code B is less than code A, दिया है बेटा, क्या दिया है, code B is less than code A, ठीक है बेटा, कौन सा है, code B यह है कोड बेटा, छोटा है इस कोड से, ठीक है, यही दिया हबाबू, कोड B is less than कोड A, तो क्या होगा बेटा, B के सामने की भुजा, B के सामने की भुजा, O A, क्या होगा बेटा, O A, क्या होगा, छोटा होगा, किस से बेटा, इसके सामने की भुजा, O B से, ठीक है, इसको मा लेना समीकर नंबर एक, क्यों बेटा, क्योंकि लिख देना बड़े कोड के सामने की भुजा बड़ी होती है, बड़े कोड के सामने की भुजा, ठीक है बेटा, आया, फिर बाबु क्या दिया है दुबारा, कुन है, ठीक है, क्या दिया है बेटा, कोड सी, इज लेस दैन कोड D, core C बेटा, is less than दिया है, core D ठीक है, और core C कहाँ पे बेटा, यह है यह core C है, यह core D सिद्ध क्या करना है, बेटा सिद्ध करना इसमें, AD is less than BC, AD कहाँ पे बेटा, AD is less than BC, ठीक है, तो बाबू core C के सामने की भुजा क्या होगी, यह core C छोटा है बेटा, इसके सामने की भुजा क्या है OD, छोटा होगा बेटा OD छोटा होगा किस से, OC से ठीक है, इसको मालने है, समीकरड number 2, ठीक है, करलोगे बाबू, समीकरड, 1 और 2 को जोड़ दो, ठीक है, समीकरड 1 plus 2, करोगे बेटा OA, और क्या होगा OC, OA PLUS OD, क्या हो जाएगा AD, तो AD हो जाएगा बेटा, is less than OV PLUS OC, क्या हो जाएगा BC, A हो जाएगा यही हमको क्या करना था, सिद्ध करना था यह है, आगया, ठीक है बाबू तो चलो, question number 3 भी आप लोग note कर लो, फिर चलते है question number 4 पे, देखेंगे हैं, इसको मिटा रहे हैं ठीक है आजाओ देखते हैं question number 4 क्या कहरा बेटा question, कहरा है AB और CD क्रम्स है चत्रभुज, AB, CD सबसे छोटी और सबसे बड़ी भुजा है ठीक है बेटा, एक चत्रभुज है ABCD, ऐसे बना है बाबो ABCD, ठीक है ऐसे बना है ABCD दिया है बेटा, क्या दिया है लिख लेना जो दिया है क्या दिया है, सबसे छोटी भुजा सबसे छोटी भुजा क्या है बेटा, दिया है AB, ठीक है और सबसे बड़ी भुजा क्या दिया है मेरे लाल, सबसे बड़ी भुजा क्या दिया है बेटा, कहा है CD, ठीक है ABCD, सबसे लंबी सबसे बड़ी, तथा सबसे छोटी भुजा है, A हो गया बाबू उसके बाद क्या कह रहा है सनलग आकर्ट देखे, दर्साइए कि कोड A, बड़ा है कोड C के, ठीक है बाबू सिद्ध करना है सिद्ध करना, ठीक है बेटा क्या कोड A बड़ा है बेटा, कोड कि से C से, यही बोला है कोड A बड़ा है कोड C कोड A is greater than कोड C, सिद्ध करना बेटा पहला है, दूसरा क्या दिया बेटा इसमें, दूसरा सिद्ध करना है, code B is greater than code D, code B is greater than code, क्या बेटा, D, बाबु यहाँ पे रचना कर लेना, ठीक है, रचना क्या करोगे, देखना, रचना करना कि, बिंदू A को C से, बिंदू B को D से मिलाया, ठीक है बेटा, लिखना, बिंदू A को C से वै बिंदू, B को बिंदू D से मिलाया, हो गया बेटा, हो जायेगा, कोई दिकत नहीं है, अब आज आओ बेटा, हमको क्या करना है, शिद्ध करना है, तो सिद्ध करोगे बेटा, शिद्ध करने के लिए आप कुछ मान लेना, क्या करना बेटा, मान लेना, इसको मान लेना कोड 1, इसको मान लेना कोड 2, इसको मान लेना कोड 3, इसको मान लेना कोड 4, इतना तो कर सकते हैं बेटा, इतना करने मा आप लोग कोई दिक्कत नहीं होगा, इतना आराम से आप लोग कर लोगे, और बाबू, क्या दि ले लो बेटा, A, C, D में, A, C, बेटा, त्रिभुज, A, C, D ले ले लेते हैं, ठीक है, त्रिभुज, A, C, D में, अब बाबू, A, C, D में, यही ले रहा है बाबू, कहा है, C, D सबसे बड़ी भुजा है, यही कहा है, बेटा, C, D सबसे बड़ी भुजा है, दिया न, बेटा, तो CD सबसे बड़ी भुजा है, तो सबसे बड़ा होगा बेटा, तो CD इसमें किस से बड़ा हो जाएगा बेटा, इस से, AD से, ठीक है, CD बड़ा, AD, तो CD के सामने का कोर, CD, इसके सामने का कोर 3 बड़ा होगा बेटा, कोर 3 बड़ा हो जाएगा, कोर किस के बेटा, कोर AD के, 1 के, इसको माल ले हम लोग समीकर नंबर एक कर लोगे बेटा लिख देना बड़े घुजा के सम्मुख कोर हो जाएगा आप लोगों को पता हो गया बेटा अब तिरभुज हम ले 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 बेटा कौन सा ए बी सी ले रेते हैं ए बी सी ए बी क्या है बेटा सबसे छोटा है ठीक है तो उत्रभुज ए बी सी में तो ए भी सबसे छोटा है तो बी सी बड़ा होगा बेटा तो बी सी क्या होगा बी सी बड़ा होगा किस से बेटा ए बी से यह भी दिया है तो बी सी के सामने का कोर बेटा चार है तो कोर चार बड़ा होगा कोर दो के ए बी के सामने का कोर बेटा दो हो जाएगा, अब बाव हमको लाना है A, और क्या लाना C, समीकर एक और दो को जोड़ दू, ठीक है बेटा, लिखना समीकरण 1 प्लस 2, समीकरण एक क्या है बेटा, 3 प्लस 4, कोड, 3 प्लस कोड, 4, बड़ा होगा बेटा, बड़ा का साइन है, कोड A प्लस 4, 2 के, is greater than, कोड 1, प्लस कोड 2, ठीक है बेटा, तो 3, 4 मिलके क्या होगे पूरा कोड A हो जाएगा बेटा, एक, तो कोड A, is greater than, बेटा, एक और 2 मिलके हो जाएगे कोड कितना C, कोड C, यह हमको सिद्ध करना था, ठीक है बेटा, उन्हें, दूसरे वाले में आ जाओ बेटा, हम तिर्भुज ले ले कौन सा, एक बार यह वाला तिर्भुज ले ले लेंगे, और हमारा काम हो जाएगा, ठीक है बेटा, अराम से हम लोग कर लेंगे, कोई दिक् में, अब इसमें क्या लाना है बेटा, कोड B लाना है, कोड B मतलब यह वाला कोड और यह कूरा आना चाहिए, और क्या बेटा, कोड D, तो यह आना चाहिए बेटा, और यह आना चाहिए, तो उसके लिए क्या करेंगे बेटा, इसके लिए सबसे छोटा भुजा A B दिया है, और AD है बेटा, क्या होगा, AD बड़ा होगा बेटा, किस से A, B से, क्यों, क्योंकि बोला है AB सबसे छोटी हो जा है तो AD बड़ा है बेटा, A और D के सम्मुक कोर कौन सा है, AB, D हो जाएगा, ठीक है बेटा, कोर A, B, और D बड़ा होगा बेटा A B के सम्नक D वाला A D B कोड A D B इसको मान लेना बेटा समीकरण नमबर क्या मानूगे दो तक हो गया था समीकरण 3 मान लेना ठीक है अब बाबू कौन सा ले ले तिरभुज ले लेते हैं B C D में क्या ले ले बेटा तिरभुज B C D में हो जाएगा बेटा तिरभुज B C D में अब बाबू इसमें क्या होगा इसमें सबसे बड़ी भुजा क्या होगी C D होगा क्योंकि बोला सबसे बड़ा भुजा C D है B C से हो जाएगा बेटा तो C D के सामने का कोड कौन सा होगा C B D CDB, इसको माल लिया है बेटा, समी करण नमबर 4, अब बाबु क्या करना, समी करण 1, नहीं, 3 है ना बेटा, समी करण 3, प्लेस 4 कर देना, ठीक है, करोगे बेटा, कोड ABD, प्लेस कोड CBD, बड़ा नहीं, बड़ा है बेटा, इसके कोड ADB, ADB, प्लेस कोड CDB के, ADB, कहां पे बेटा, ABD, यह कोड, और CBD, मतलब मिला के बेटा है हो जाएगा पूरा कोड B, बड़ा बेटा को इसके से, कोड B से, ठीक है, यहीं हमको क्या करना था, सिद्ध करना था, दोनों हो गया, ठीक है बाबू, इसको नोट कर लो, फिर चलते हैं, अगले कोश्टन के तरफ, देखेंगे कोश्टन नमबर 5, क्या कैरा है, उसको भी, लगाते हैं, तो इसको आप लोग नोट कर लो, फिर चलते हैं, पांच वे कोश्टन पे, और उसको भी लगा लेते हैं ठीक है बेटा तो आज आओ चलते हैं कोश्चन नंबर पांच पर मिटाएं इसको क्या कहा रहा है पांच पर मिटा सनलंग्न आकरती में पी आर बड़ा है पी क्यू ठीक है बेटा एक तिर्भुज़र पी क्यू आर एक तिर्भुज़ है बेटा पी क्यू आर ऐसे यहां पी यहां पे क्यू यहां पे आर यहां से बेटा एक भुज़ा गया पी यस ठीक है तो क्या कह रहा है कह रहा है पी आर बड़ा है पी क्यू पी आर दिया है बेटा PR is greater than PS ठीक है PR is greater than PQ PR कौन सा बेटा PR यह है इसके सामने की भुजा PQ यह है यह बड़ा है यह छोटा है इसके सामने की Q बड़ा होगा बेटा इसके सामने का Q R से ठीक है तो Q बराबर होगा बेटा कोड R से नहीं, सौरी कोड क्यू बड़ा होगा कोड R से हो जाएगा बेटा उसके बाद क्या कहा बाबू इसमें सिद्धिकेजी PS कोड Q PR को संदिभाजित करता है PS कोड Q PR मतलब इसको इसको बराबर भागों बाट रहा क्या होगा बेटा Q PS PS के ठीक है बेटा दिया है ठीक है कर लोगे सिद्ध क्या करना ये भी लिख लेता है सिद्ध करना है बेटा सिद्ध कीजिए कि कोड PSR कोड PSR Is greater than यहे बोला है बेटा कोड PSQ के कोड PSQ PSR PSR यह वाला कोड बेटा बड़ा है इस कोड से यह हमको क्या करना बेटा सिद्ध करना है चलो ठीक है बाबु अब यहाँ पे तरह भूज एक लेलो PSR और PSQ ठीक है बेटा तरह भूज PSR में तो क्या होगा बाबु PSR में QRPS होगा कोड RPS प्लेस कौन सा कोड होगा बेटा RPS हो गया और कोड PSR होगा कोड PSR होगा प्लेस कोड R होगा तरह भूज के तीनों अंत्य कोड है बेटा इसलिए 180 होगा ठीक है अब बाबु तरह भूज ले लेते है PSQ में PSQ में सेमें इसमें भी होगा बेटा, क्या होगा QPS, कोड QPS, प्लस कोड PSQ, और प्लस कोड बेटा Q, बराबर होगा 180, समीकरण नमबर 2, तो बेटा हम क्या कह सकते हैं, समीकरण 1 वे 2 से, क्या होगा बाबू, यह दोनों आपस में बराबर होंगे, तो कोड RPS प्लस कोड PSR प्लस कोड R, ठीक है बेटा, बराबर है किसके कोड QPS, प्लस कोड Q के, ठीक है बेटा, तो देखो, RPS QPS के बराबर है, तो R P S खतम होगा बेटा Q P S से हो जाएगा बाबू P S R और इसमें R इसमें बेटा Q Q क्या है बड़ा है R के तो क्या होगा चू की कोड Q is greater than कोड R तो बेटा जब यह बड़ा है और यह छोटा है और पूरा का पूरा आपस में बराबर है इसलिए क्या होगा इसलिए कोड P S R is greater than हो जाएगा बेटा कोड P S Q बस इतना लिद देना बाग था था और कुछ नहीं करना है ठीक है बेटा यह हो गया इसका answer उम्मीद कर रहे हैं आप लोग समझ में आ गया होगा चलो बाबू इसको नोट करो और एक और पोस्चनल इसका last है उसको नोट करते हैं मतलब उसको लगाते हैं sorry इसको मिटाते हैं नोट नहीं करते हैं आज आओ बाबू लाश्ट पोस्चन छेटवानब क्या कहरावा हूँ दर्साइक एक रेखा पर दिये हुए बिंद से जो रेखा पर इस्थित नहीं है जितने रेखा खंड खीचे जा सकते हैं उनमें लंब सब रेखा सबसे छोटी होती एक रेखा है बेटा माल लिया इसका नाम है A इसका नाम है B एक बेटा बिंदू यहाँ पर है जिसका नाम है P यहाँ से एक लंब खीच दिये बेटा जिसका नाम है क्यों लंब है इधर भी 90 बनेगा इधर भी 90 बनेगा तो कहरा बेटा इस बिंदू से इस रेखा पर जितनी भी रेखा खीचे जाएंगी उससे क्या होगा PQ छोटा होगा एक हम यह खीच लिए बेटा एक यह खीच लिए एक यह खीच लिए एक यह खीच दिए यह खीच दिए तो माल यह इसका यं इसका यं इसका P इसका R नहीं P तो है बेटा इसका A B P Q इसका R इसका S इसका T, ठीक है बाबू, तो हम देखेंगे क्या त्रिभुज PQR में, आ जाओ बेटा, क्या करेंगे, त्रिभुज PQR में, बाबू, यह 90 अंस है, यह कड होगा, यह मान लिया लंग होगा, तो कड हमेशा क्या होता है बेटा, बड़ा होता है लंग से, तो PR is greater than इससे PO से, ठ हमेशा लिक देना बेटा, कर्ड सदया, लंग से बढ़ा होता है फिर बेटा, समीकर इलमा लिये त्रिभुज PQ, आर्था बेटा, PQ, यह ले लेते हैं, त्रिभुज PQ, प, अच्छा, यहाँ पे बेटा, Q है, तो यहाँ पे PQ रिखना, PQ, यह में, तो क्या होगा बेटा इसमें देखो, इसमें यह कर्ड होगा, यह लंग होगा, तो P, यह क्या होगा बेटा, इस ग्रेटर देन होगा, P, Q के, समीकर नमबर 2, क्योंकि कर्ड होगा बेटा, फिर त्रिभुज देख लेते हैं, बेटा, PQ, T में, त्रिभुज PQ, T में, तो बेटा, इसमें भी P, T क क्या होगा, करण होगा, इसलिए बड़ा होगा किससे, पीक्यू से, समी करण नमबर 3, इधर देखेंगे, बेटा, प्रिभुज PQ YN में, क्या होगा, पीयन, उज ग्रेतर दैन ओगा, P Q से, Q बेटा यह करड़ है, समी करड़ नमबर 4 से, समी करड़ लिखना, समी करड़ 1, 2, 3, 4 से सिद्ध होता है, किसी रेखा पर, किसी रेखा पर खीचा गया, खीचा गया, किसी बिंदु से, लमबर, सदयव, और खीचे गये रेखा से, छोटा होता है, यह हो गया बेटा, यही हमको सिद्ध करना था, ठीक है, इसी के साथ बाभू, आप लोगों का प्रस्नावली नमबर 7, 4 भी हो गया, खतम, प्रभुजपूरा खतम, अगला चैप्टर बेटा, अगले वेडियो से, आप लोगों से एकी रिक्वेस्ट जितना उसके चैनल सेर कर लिए और सब्सक्राइब कराए, ठीक है, थैंक्यों सो मच,